दोस्तों, अगर आप पुट्टी का काम करवा रहे हैं तो फिर ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको पुट्टी से रिलेटेड हर एक जानकारी दूंगा। जैसे कि आपको घर में अपने कौन सी पुट्टी, किस ब्रांड का पुट्टी इस्तेमाल करना चाहिए, आपको घर में कितने कोट में पुट्टी कराना चाहिए, एक कोट करने के बाद दूसरा कोट करने से पहले आपको उस दोनों के बीच में कितना देर का अंतर रखना चाहिए, साथ में पुट्टी की मिक्सिंग कैसे करनी चाहिए। अगर गलत मिक्सिंग या फिर गलत पुट्टी आप इस्तेमाल करते हैं तो बहुत सारे मैं घरों में देखा हूँ कि करीबन एक महीने बाद, दो महीने बाद उसका जो कलर है वो पीला पड़ने लगता है या उसका कलर जो है डल होने लगता है। बहुत सारे घरों में देखा गया है कि पुट्टी जो है पपड़ी बन के निकलने लगती है। तो ये सब वजह होता है कि अगर आप गलत मटेरियल या फिर गलत तरीका से पुट्टी बनाते हैं, उसका इस्तेमाल करते हैं, लगाते हैं, तो फिर आपका काफ़ी नुकसान होता है। साथ में दोस्तों इस वीडियो में और भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगा, जैसे कि आपके घर में अगर आपको पुट्टी कराना है तो पुट्टी का कवरेज एरिया कितना होता है, कितना आपका बैग पुट्टी लग जाएगा आपके घर के एरिया के हिसाब से, labour rate क्या है पुट्टी करने का, साथ में उसका जो मिक्सिंग है, मिक्सिंग में आपको पानी कितना डालना है। तो वीडियो एंड तक देखिएगा तो आपको कंप्लीट जानकारी मिलेगी। इससे फ़ायदा आपको ये होगा कि आपका पैसा तो बचेगा ही, साथ में आपका जो पुट्टी करने की जो लाइफ है घर की पेंटिंग की, वो काफ़ी बढ़ जाएगी। तो चलिए वीडियो को डिटेल में शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करें कि हमें कौन सा पुट्टी इस्तेमाल करना है, तो देखिए मार्केट में तो आजकल बहुत ब्रांड की पुट्टी आती है, जैसे वॉल केयर पुट्टी आती है, फिर आपका बिरला वाइट सीमेंट का पुट्टी आती है, फिर आपको एशियन का स्मार्ट केयर पुट्टी आती है, नेरोलैक का पुट्टी आती है, आपको सीका का मिल जाए।
जेके एस
ऐसे देख लीजिए तो बहुत सारे ब्रांड है, लेकिन इनमें से अब हमें चूज करना है कि सबसे बेस्ट पुट्टी कौन सा है अपने घर के लिए। तो देखिए सबसे एक नंबर पे जो हम मैं पुट्टी रखा हूँ, जो कि हमने करीबन Delhi में बहुत सारे बिल्डिंगों में लगाया हुआ है, बिरला वाइट केयर जो पुट्टी आती है ना, वो काफ़ी शानदार पुट्टी होती है। उसका बहुत फ़ायदा होता है, उसका ड्यूरेबिलिटी, उसका जो वाटर रेसिस्टेंस है, पानी वो सीपेज नहीं होने देता है दीवारों पे, अगर आउटर दीवार पे हम यूज करते हैं तो। आजकल बिरला वाइट केयर का बहुत सारा उसमें मिक्सिंग आ जाता है, अलग-अलग तरीके का उसमें आ गया है, तो आप बिरला वाइट केयर जो पुट्टी होती है वो आप यूज कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे आपका ना जेके का wall putty आता है, फिर यहाँ पे एशियन का पुट्टी है, तो एशियन का पुट्टी भी अभी इस्तेमाल किया जा रहा है, अभी फ़िलहाल दो साइटों पे इस्तेमाल किया गया है। एशियन का भी काफ़ी अच्छा पुट्टी है और इसका कवरेज एरिया भी काफ़ी अच्छा है, तो आप एशियन का भी ले सकते हैं। तो मैं कहूँगा कि आप बिरला फिर या जेके या फिर एशियन का पुट्टी इस्तेमाल करें, इसमें कोई दोहरा नहीं है और बहुत अच्छा कवरेज भी मिलता है, साथ में इसका जो स्मूथ सरफेस मिलता है और ये बहुत ही लंबा ड्यूरेबिलिटी तक चलता है। लेकिन दोस्तों कोई भी पुट्टी खरीदने से पहले आपको कुछ यहाँ पे मैं इंपॉर्टेंट बातें बता रहा हूँ, वो आपको ज़रूर उसमें देख लेना है, उसके बाद ही आपको पुट्टी खरीदना है। जैसे कि अब जो जो भी पुट्टी आप ले रहे हैं, चाहे बिरला का हो, एशियन का हो, उसके बैग पे हर एक चीज़ लिखा होता है कि उसका जो मिक्सिंग है मतलब वो कैसे करना है, उसका जो मैन्युफैक्चरिंग डेट है कब का बना हुआ है, साथ में इसमें कौन-कौन सा केमिकल मिलाया गया है, तो ये सब चीज़ जैसे कि लेड मरकरी वगैरह अगर उसमें मिलाया गया हो तो वो पुट्टी आपको नहीं लेना है, वो बेकार है, डस्ट है वो बिल्कुल, ठीक है। तो ये बिरला में, जेके में, एशियन में मैं देखा हूँ कि ये सब मिक्सिंग नहीं होता है, बिल्कुल प्योर पुट्टी होता है, तो आप ये यूज कर सकते हैं। दूसरा चीज़ आपको ये ध्यान देना है कि उसका मैन्युफैक्चरिंग डेट, मतलब ये बना कब का है। ज़्यादा पुराना, जैसे एक साल पुरानी पुट्टी हो या छः महीना से पुरानी पुट्टी हो तो वो आपको इस्तेमाल नहीं करना है। उसमें क्या है कि उसका स्ट्रेंथ थोड़ा कमज़ोर हो जाता है, उसका जो कलर होता है वो थोड़ा डल होने लगता है, थोड़ा थोड़ा उसका जो कलर होता है वो ब्लैकिश होने लगता है कुछ दिनों के बाद। तो मैन्युफैक्चरिंग डेट बहुत आपको ज़रूरी है चेक करना। जब भी आप ख़रीदें तो आप देख लें कि पुट्टी आपका ताज़ा बना हो, चार से पाँच महीना छः महीना तक का, उससे पुराना ना। अगर आप बाहर के दीवारों पे पुट्टी करा रहे हैं तो आप देख लें उस पर, जैसे एशियन पे लिखा होता है, यहाँ आप देख रहे हैं वाटर फ्रॉस्ट, वाटर रेसिस्टेंस, वैसे ही birla putty पे भी लिखा होता है वाटर रेसिस्टेंस। आजकल ज़्यादा बिरला की वाइट पुट्टी जो आती है तो आप वो यूज कर सकते हैं। उससे फ़ायदा ये होता है कि ये पानी को सीधा सीपेज नहीं होने देता है दीवार में, वो पानी बाहर के बाहर गिर जाता है। तो इस तरीके से आपके घर में सीलन नहीं जाता।
अब है।
बात कर ले बिरला या एशियन पेंट का जो पुट्टी का coverage area का, तो देखिए दोस्तों मैं सिंपल सा बता रहा हूँ। वैसे तो एक के जी से लेके चालीस के जी या उससे भी ज़्यादा आती हो, मैं तो चालीस के जी तक यूज किया हूँ। तो एक के जी अगर आप पुट्टी बिरला का या फिर एशियन का लेते हैं तो दो कोट अगर आप पुट्टी अपने घर में कराते हैं तो वो पंद्रह से बीस स्क्वायर फीट आपका कवरेज देता है एक के जी में। वहीं आप 40 केजी का अगर बोरी है और आप एक बोरी का coverage area जानना चाहते हैं तो 500 से 600 स्क्वायर फुट आप उसमें पुट्टी कर सकते हैं दो कोट में। वहीं अगर आपको तीन कोट में पुट्टी करानी है तो एक केजी पुट्टी में आप सिर्फ आठ से दस स्क्वायर फीट ही पुट्टी कर सकते हैं।
तो
इस हिसाब से देखा जाए तो मान लीजिए कि आपका एक हज़ार स्क्वायर फीट का दीवार है, ठीक है, आपको उस पर पुट्टी करना है दो कोट में, तो मोटा मोटी देखा जाए तो दो से ढाई बैग चालीस के जी की पुट्टी आपको इसमें लग जाएगी। तो इस तरीके से आपका जितना भी दीवार का एरिया हो आप उस हिसाब से अपना पुट्टी का बैग कैलकुलेट कर सकते हैं, ये छोटे से एग्जाम्पल से।
तो दोस्त
तो अब अभी तक तो आपने जान लिया कि कौन सा पुट्टी इस्तेमाल करें, उसका coverage area क्या है और उसका क्या क्या खासियत आपको देखनी है। लेकिन अब बात आ जाती है कि अगर आपका जो ठेकेदार है, मिस्त्री है, पेंटर है, वो अगर करने वाला सही नहीं है, उसका मिक्सिंग सही नहीं है, तो फिर वो भी आपका जो पुट्टी है वो बेकार हो सकता है, आपका पैसा बेकार जा सकता है। तो ये सब चीज़ों के लिए मैं आपको यहाँ इंपॉर्टेंट पांच बातें बता रहा हूँ, वो चीज़ आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा काम होने के टाइम पे।
दोस्त
तो पुट्टी करने से पहले आपको अपना प्लास्टर घर का जो है वो आपको अच्छे से देख लेना है। फिर उसको करने से पहले आपको क्या करना है कि उस पर अच्छे से पत्ती मार देनी है या झाड़ू मार देनी है कि जो भी उस पर डस्ट है या फिर जो रेत का पार्टिकल है या बालू का जो उस पर कण है वो नीचे गिर जाए, क्योंकि उस पर आप पुट्टी मारते हैं तो वो बाद में वहाँ पे निशान आ जाता है, जैसा आप यहाँ पे देख रहे हैं। दूसरा बात ये कि पहला जब आप कोट उस पर कर लेते हैं तो कम से कम आपको चार से पाँच घंटे का इंतज़ार करना है। चार से पाँच घंटे के बाद ही दूसरा कोट मारना है। आप वहाँ जल्दीबाजी नहीं करें, वरना जो पुट्टी है आपका दोनों बेकार हो जाएगा। अब अगला काम होता है पेंट या प्राइमर का करना। बहुत लोग प्राइमर कराते हैं, बहुत लोग नहीं कराते हैं। तो आप वहाँ पर क्या करें कि उससे पहले जो रेक माल आता है, यानी जो सैंड पेपर होता है, जैसा कि आप देख रहे हैं, उस पर अच्छे से घिसाई कर लेना है। घिसाई करने से जो पुट्टी में निशान होता है, जैसे आप यहाँ देख रहे हैं, वो वहाँ पर बिल्कुल स्मूथ हो जाता है। तो उस पर पेंटिंग या प्राइमर जो आप करेंगे तो आसानी से ब्रश चलता है और अच्छा से वो पुट्टी का वहाँ जो निशान है वो ख़त्म हो जाता है। तो बहुत अच्छा आपका दीवार स्मूथ निकल के आता है, फिनिशिंग अच्छी निकल के आती है। तो इसलिए आपको घिसाई ज़रूर करनी है। बहुत सारे ठेकेदार हैं, मिस्त्री अपना टाइम बचाने के लिए घिसाई नहीं करते हैं, डायरेक्ट पुट्टी करते हैं, फिर पेंट या प्राइमर मारने लगते हैं। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ एक और है दोस्तों कि बहुत लोगों ने मेरे से पूछा था कि पुट्टी को मिक्स करने के लिए पानी कितना इस्तेमाल करना है। तो देखिए, एक के जी आपको पुट्टी लेना है, एक के जी से समझते हैं, तो उसमें आपको 35 से 40 परसेंट ही पानी मिलानी है, यानी कि आधा लीटर ही पानी आपको उसमें डालना है, उससे ज़्यादा नहीं डालना है। अगर आधा लीटर से ज़्यादा पानी अगर वो पुट्टी मांग रहा है तो समझिए कि वो पुट्टी आपका बेकार है। तो यानी कि आपको जितना भी मिक्सिंग रेशियो बनाना है वो 35 से 40 परसेंट ही उसमें वाटर का मिक्सिंग करना है। दोस्तों एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि आप अपने जो भी मिस्त्री या ठेकेदार से काम करवाते हैं उसको ये ध्यान रखिएगा कि वो लोग क्या करते हैं, एक ही बार में ज़्यादा मसाला यानी पुट्टी बना लेते हैं, मिक्स कर लेते हैं। तो उससे होता क्या है कि आप अपने जब पुट्टी लीजिएगा तो उसके बैग पे देखिएगा कि पुट्टी का इनिशियल सेटिंग टाइम और फाइनल सेटिंग टाइम क्या है। तो बहुत ए, मैं अपने बैग पे देखा हूँ, मैं काम कराया हूँ तो बता रहा हूँ कि आधा घंटा से लेके और 40 मिनट या एक घंटा तक आपका पुट्टी जो है मिक्स करने तक के बाद वो रहता है, उसके बाद वो धीरे धीरे सेट होने लगता है। तो आप उतना ही पुट्टी बनवाएँ जितना एक घंटे में इस्तेमाल हो जाए, उससे ज़्यादा बना देंगे फिर आप उसको रख देंगे तो वो जम जाता है, बेकार हो जाता है, तो वो फिर मटेरियल का आपका नुकसान होता है। तो ये चीज़ आपको ज़रूर अपने साइट पे ध्यान देनी है, इससे आपका पैसा भी बचेगा और आपका काम भी काफ़ी अच्छा निकल के आएगा। और दोस्तों कभी भी पुट्टी को मिक्स करने के लिए यहाँ पे जैसे देख रहे हैं हैंड मिक्सिंग किया जा रहा है, हाथ से मिक्सिंग किया जा रहा है, तो ये चीज़ आपको नहीं करना है, इससे पुट्टी जो है प्रॉपर अच्छे से मिक्स नहीं हो पाता है। तो इसलिए आपको जो मिक्सर मशीन आती है, जो जो आपको मार्केट में बहुत सस्ते दाम में भी मिल जाता है, वो चीज़ से ही आपको मिक्सिंग करनी है ब्लेंडिंग मशीन से। तो उससे क्या होता है कि बहुत वो स्मूथ एकदम प्रॉपर पानी जो है और पुट्टी आपस में मिल जाता है, तो एक वो ग्लू बन जाता है, तो वो पुट्टी आसानी से आपके दीवार में चिप, चिप, चिपकती है और वहाँ पे स्मूथ फिनिश भी निकल के आता है।